इस वीडियो में हमारे पास क्वेश्चन नंबर 8 और क्वेश्चन नंबर 9 है प्रश्नावली 6.4 से। क्वेश्चन नंबर 8 पहले करते हैं और ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन हैं, ओके, लेकिन फिर भी हमें प्रॉपर तरीके से सॉल्व करना है क्योंकि हमें साथ में रीजनिंग भी देना है कि ऐसा क्यों हुआ है। ABC और BDE दो समबाहु त्रिभुज इस प्रकार से हैं कि जो D है वो BC का मध्य बिंदु है। तो सबसे पहले तो यहाँ पे फिगर बनाना आवश्यक है। हमने एक समबाहु त्रिभुज पहले बनाना है, तो ये जो समबाहु त्रिभुज है इसको नाम दे देते हैं ABC। जो D है वो BC का मध्य बिंदु है, तो ये है D। दूसरा त्रिभुज है BDE और वो भी समबाहु है, तो देखो कैसे बनेगा, इसको इस तरह बना सकते हैं हम। तो ये हो गया और ये हो गया है और ये BDE बन गया है। बात समझ आ गई। और यहाँ पे हमें इनके क्षेत्रफलों का अनुपात ज्ञात करना है। तो देखो my dear, सबसे पहली बात तो ये है कि जो त्रिभुज ABC है वो सिमिलर है, यानी समरूप है त्रिभुज BDE के। क्यों समरूप है? क्योंकि सभी समबाहु त्रिभुज आपस में समरूप होते हैं। सभी समबाहु त्रिभुज आपस में समरूप होते हैं। ये बात समझ आ गई। तो ये तो पता चल गया कि ये सम, ये समरूप आपस में है। अब समरूप त्रिभुजों की क्या प्रॉपर्टी होती है, तो आप लिख सकते हैं कि जो इनका एरिया होता है वो इनकी संगत भुजाओं के अनुपात के वर्ग के बराबर होता है। बहुत सिंपल है ये। तो इनका हमने एरिया लिखा और क्या होगा, संगत भुजा। तो आप ले सकते हैं संगत भुजा यहाँ से BC और यहाँ BD। तो बड़े त्रिभुज की आपने भुजा ली BC ये वाली, और जो छोटा त्रिभुज है उस उसकी आपने भुजा ली कौन सी, ये BD वाली। बात समझ आ गई। और अब आप बोलोगे सर ये संगत भुजाएं कैसे हैं, तो सीधी सी बात है, संगत भुजाएं पता करने के लिए तुम एक जैसे कोण देखो। तो आप बोलोगे कि सर अब मैं आपसे पूछूं कि ये कोण और ये कोण क्या है, बराबर हैं, तो बिल्कुल बराबर हैं क्योंकि दोनों 60 60 डिग्री होते हैं, समबाहु त्रिभुज है ये। तो इसकी वजह से इनकी जो सामने की भुजाएं हैं वो संगत हो जाएंगी, ओके। तो इसीलिए इनकी संगत भुजाओं का जो अनुपात है उसका हम वर्ग निकालेंगे और ये प्रॉपर्टी होती है। अब यहाँ पे एक चीज़ देखो, अगर हमें BC और BD में संबंध मिल गया तो हमारा आंसर आ जाएगा। और बहुत आसान है BC और BD में संबंध ज्ञात करना, क्योंकि जो BC है वो BD का दुगुना है। कैसे पता चला? क्योंकि क्वेश्चन में ही बोला गया है कि D इसका मध्य बिंदु है, तो यानी ये और ये बराबर हो गए और BC BD का डबल हो गया है। ये जो चीज़ है हम यहाँ पुट करेंगे तो ये आ जाएगा, BC की जगह पे 2BD रखेंगे upon B D इसका स्क्वायर हुआ और ये कट गया और ये सिंपली फोर अपॉन वन आ गया। तो जो इसका अनुपात है यानी एरिया ए बी सी अनुपात एरिया बी डी ई, ये हो गया फोर अनुपात वन, चार अनुपात एक, ओके। और ये हमारा आंसर आ गया, ऑप्शन सी करेक्ट है। अब हम करेंगे question number nine. Question number nine बिल्कुल सीधा क्वेश्चन है। दो समरूप त्रिभुजों की भुजाएं इस अनुपात में हैं, इनके क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा। सिंपल क्या फॉर्मूला होता है कि मान लो दो त्रिभुज हैं हमारे पास, एक त्रिभुज ए बी सी है और दूसरा त्रिभुज पी क्यू आर है और ये आपस में समरूप हैं। तो क्या होता है, इनके क्षेत्रफलों का अनुपात यानी ए बी सी का एरिया अपॉन पी क्यू आर, इनका अनुपात होता है संगत भुजाओं के अनुपात के वर्ग के बराबर, ये ध्यान रखना, ठीक है ना। अब क्वेश्चन में भुजाओं का अनुपात ये दिया है, तो यानी भुजाएं हैं चार अनुपात नौ में, इसका वर्ग करेंगे तो यह आ जाएगा चार चौको सोलह बटे नौ नौ में इक्यासी, और हमारा आंसर आ जाएगा सोलह अनुपात इक्यासी, ठीक है ना। तो यहाँ पे ध्यान रखना भुजाओं का अनुपात दिया है, कभी कभार एरिया का यानी क्षेत्रफल का अनुपात दिया होता है तब आप इसकी जगह पे पुट करना, लेकिन अभी उन्होंने भुजाओं का अनुपात दिया है इसलिए हमने यहाँ पे पुट किया और ये पुट कर दिया और हमारा आंसर आ गया है। ओके, तो आई होप आपको ये समझ आया होगा। इसी के साथ ये प्रश्नावली समाप्त होती है। Subscribe to the channel, कोई भी डाउट हो कमेंट बॉक्स में पूछना, और बाकी क्वेश्चंस के सॉल्यूशंस के लिए आप डिस्क्रिप्शन में या कमेंट बॉक्स में playlist चेक करें।